नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सपनिल सागर जैन, निरामय होमियोपैथी के अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों, आप लोगों ने अपने परिवार में ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा होगा, जिनके की पैर की जो वेन्स होती हैं, यानि की जिन्हें आप लोग नसें कहते हैं, वो नसें नीली पढ़ जाती हैं, परपल कलर की पढ़ जाती हैं, और बहुत जादा उनमें इंग वेरिकोज वेन कहा जाता है तो आज मैं आपको इनी वेरिकोज वेन्स के बारे में बताऊंगा कि वेरिकोज वेन्स आखिर होती क्या है ये डैवलप क्यों होती है इनके क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं और किन होमियोपैथिक दवाओं से हम वेरिकोज वेन्स को पूरी तरह से ठेक कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों वेरिकोस वेंस का मतलब होता है मैं आपको समझा देता हूँ एक डाइग्राम के माध्यम से देखिए इस चितर को देखिए आप यहाँ पर यह मान लीजिए कि यह हमारा पैर है और इसमें यह जो लाइन देख रहें आप यह जो सिंगल लाइन है यह सिंगल लाइन आपकी वें है अब क्या होता है दोस्तों कि यह जो वें होती है यहां से बलड आता है हार्ट से नीचे की और आर्टरी से और वेंस का काम होता है कि जो बलड यहां पर आया हुआ है उस बलड को वापस उपर हार्ट में पहुचाना है ये इस vein का काम है इस काम को करने के लिए इस vein में बहुत सारे walls होते हैं छोटे छोटे वाल्व होते हैं ये जो वाल्व होते हैं जब इन में कभी weakness आजाती है या इन में कभी कोई खराबी आ जाती है तब ये जो blood पहुचाने की ऊपर heart में इनकी जो छमता होती ह यानि कि heart में इस blood को पहुँचाने का इनका जो काम होता है वो restrict होने लगता है और blood यहीं पर एखटा होने लगता है इसी vein में जब यह इस vein में एखटा होता है तो चुकि वो de-oxygenated blood होता है de-oxygenated blood का मतलब होता है कि उसमें oxygen नहीं होती है और oxygen ना होने के कारण वो जो blood है वो purple color का, नीले color का, हरे color का इस तरह से वो दिखाई देता है तो जब उसमें vein में ये blood यहाँ पर इखटा हो जाता है तो ये vein यहाँ से फूलने लगती है और फूलने लगती है तो वो engorgement होने लगता है अब आप इस diagram को देखिए कि किस तरह से इस व्यक्ति की जो नसे हैं वो फूली हुई है और कितना ज़ादा यहाँ पर blood इखटा हो गया है blood इखटा हो जाने के कारण यहाँ पर इस vein पर pressure पढ़ने लगता है और चुकि उसकी dilatation की capacity उसमें जितनी होती है तब तक तो वो dilate होती रहती है उसके बाद वो वहाँ पर engorge होना शुरू कर देती है और इस तरह से वो एक varicose veins बन जाती है तो इस condition को दोस्तों varicose veins कहा जाता है दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ varicose veins होने के कारण तो इसमें सबसे पहला आता है family history बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जिनके परिवार में ही varicose veins होने की history होती है यानि कि उनकी पूरी family में बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनमें varicose veins देखी जाती है दूसरा आता है इसमें pregnancy खास तोर से वे महिलाएं जिनमें की pregnancy है उनमें बहुत जादा chances होते हैं varicose veins develop होने के दूसरा वे महिलाएं जो की menopausal stage में हैं यानि की जिनके मासिक धर्म खत्म होने वाले हैं रजो निपृत्ती जिसको बोलते हैं उस condition में भी varicose veins होने के chances बढ़ जाते हैं क्योंकि महिलाओं के शरीर में hormonal changes आते हैं और वो hormonal changes उन valves को जाके शितिल करते हैं कमजोर बनाते हैं इसके बाद जो लोग बहुत जादा देर तक खड़े होने के profession में हैं जैसे कि traffic police हो सकते हैं कुछ दुकान वाले भी ऐसे होते हैं जिन लोगों की दुकाने होती हैं और उन्हें काफी लंबे समय तक खड़ा रहना पड़ता है तो उन लोगों को भी varicose veins होने के chances बहुत जादा होते हैं इसके अलावा बढ़ती हुई उम्र भी इसका एक प्रमुक कारण है जिन लोगों का वजन बहुत जादा है जिन लोगों को मौटापे की शिकायत है उन लोगों में भी varicose veins होने के chances बहुत जादा होते हैं अब मैं बात करता हूँ कि इसके लक्षण क्या क्या होते हैं तो मैं आपको इसके लक्षण बता देता हूँ आप सभी लोग बड़े अच्छे से जानते होंगे कि जिस भी इस्तान पर varicose veins होती है खास तोर से ये पैरों में ही देखी जाती है शरीर के दूसरे हिस्सों में भी हो जाती है लेकिन पैरों में ज़्यादा देखी जाती है तो आपने देखा होगा कि उस इस्तान पर जो veins होती है वहाँ पे हिस्सा जो है वो नीला परपल कलर जैसा पढ़ने लगता है और काला भी कभी-कभी पढ़ जाता है इनलार्ज जो हो जाती है veins वहाँ पर सिकुड जाती है और इचिंग होने लगती है यानि कि खुजली की शिकायत भी बहुत सारे लोगों को हो जाती है इसके अलावा ये inflammation भी कभी-कभी इन में आ जाता है और बहुत जादा severe conditions में इन में से कभी bleeding भी हो जाती है और skin ulcers भी develop हो जाते हैं तो ये सारे symptoms दोस्तों varicose veins के होते हैं दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ varicose veins के treatment के बारे में तो इसके दो तरीके उपलब्ध हैं दोस्तों पहला आप अपनी जीवन शैली में परिवर्तन कर लें और दूसरा है homeopathic treatment इसके अलावा एलोपैथी में बहुत सारे treatment आते हैं मैं उनको suggest नहीं करूँगा क्योंकि उनके और भी बहुत जादा side effects होते हैं तो जीवन शैली में बदलाव करने के लिए यदि आप पहुत जादा देर तक एक ही जगह पर खड़े रहते हैं जिन लोगों को varicose veins की शिकायत है उन लोगों को अपने पैरों को जो पैरों का जो label होता है सोते समय उसको थोड़ा सा उपर करके सोना चाहिए ताकि उनका जो blood है वो heart की तरफ जाने में बड़ी आसानी हो इसके अलावा आपने खान पान पर भी ध्यान देना चाहिए और बाजार की चीजों की वजाए घर की बनी हुई चीजों का उपयोग करना चाहिए और हरी पत्तेदार सबजियां और vitamins और nutrients जिन में बहुत जाला मात्रा में होते हैं ऐसी चीजों का उपयोग हमें करना चाहिए अब मैं आपको बताता हूँ कि हम homeopathic medicinal system में किन दवाओं के उपयोग से varicose veins को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं तो इसमें सबसे पहली medicine आती है दोस्तों हैमेमेलेस जी हाँ दोस्तों हैमेमेलेस एक ऐसी medicine है जिसका की varicose veins के case में बहुत ज़्यादा use किया जाता है homeopathic medicinal system में और उसमें बहुत ज़्यादा success मिलती है खास तोर से उन cases में जहां की varicose veins से bleeding होने लगती है और उस bleeding के काराण विबिन प्रकार के symptoms जैसे की soreness, inflammation और दर्द इस तरह के symptoms हाते हैं उस condition में हैमेमेलिस 30 potency का use किया जाता है दो दो बूंद दिन में तीन बार सीधे जीव पर रखके यदि ज़्यादा bleeding होती है तो फिर mother tincture का use किया जाता है दस दस बूंद दिन में तीन बार आदे कप या एक कप पानी में मिला का इसके बाद दूसरी medicine आती है दोस्तो आरनिका तो दोस्तो जिन लोगों को varicose vein की शिकायत है और उनको उस condition के कारण पैर में बहुत जादा चोट जैसा दर्द महसूस होता है मान लीजिए ऐसा दर्द होता है जैसे उनको वहाँ पर किसी ने मारा हो उनको कोई चोट लग गई हो उनको कोई जखम हो गया हो तो उस जैसा यदि दर्द होता है तो उस condition में आरनिका का यूज करना चाहिए 200 potency में दो बून सुबह और दो बून शाम को कुछ दिनों दक continue patient को देना चाहिए तो आरनिका वहाँ पर varicose veins को और उसके दर्द को उन सारे symptoms को पूरी तरह से ठीक कर देती है इसके बाद तीसरे नमबर पर medicine आती है दोस्तों पलसे टिला बहुत ही अच्छी medicine है homeopathic medicinal system की खास तोर से female genitalia के cases में female genitalia से संबंदित बीमारियों में बहुत ही ज़्यादा effective medicine है तो ठीक उसी प्रकार जिन महिलाओं में varicose vein होने की शिकायत होती है खास तोर से menopause के समय में या फिर pregnancy के समय में या फिर किसी menstrual irregularity के कारण तो उन महिलाओं में भी pulsatella बहुत अच्छा काम करती है इसे हमें 200 potency में use करना चाहिए दो बूंद सुबह और दो बूंद शाम को continue कुछ दिन तक उनको देना चाहिए इसका जो खास symptom होता है दोस्तों वो यह होता है कि pulsatella की जो patient होती है वो thirst less होती है यानि कि उसको प्यास बिलकुल नहीं लगती है या बहुत ही कम प्यास लगती है और open air में रहना यानि खुली हवा में रहना उसे बहुत अच्छा लगता है इसके बाद अगली medicine आती है दोस्तों calcarea carb मैं अपने वीडियो में हमेशा बताता रहता हूँ और calcarea carb के उपर तो मैंने अलग से वीडियो भी बना के डाला हुआ है कि calcarea carb का जो patient होता है वो fat, fair, flabby होता है यानि कि मोटा, थुल्थुला, गोरा होता है तो obesity के कारण जिन लोगों को varicose veins की शिकायत होती है यानि कि जिन लोगों का वजन बहुत जादा होता है और जादा वजन के कारण उनकी body में varicose veins develop हो जाती है खास तोर से pair में और चुकि उनका color भी थोड़ा fair होता है तो fair color की कारण वहाँ पर varicose veins बहुत जादा दिखाई देने लगती है बहुत जादा pain भी कभी-कभी उनमें होता है तब उस condition में हमें calcarea carb 200 potency में use करना चाहिए और इसकी भी दोबून सुभे और दोबून शाम को हमें patient को कुछ दिन तक continue देना चाहिए इसके बाद अगले medicine आती है दोस्तों graphitis जिन लोगों में constipation रहता है obesity रहती है यानि कि मोटापा रहता है और जिन लोगों के calf muscle में पैरों में बहुत जादा cramping pain होने की शिकायत होती है यानि कि मरोड जैसा दर्द होता है varicose veins के साथ उन लोगों में graphitis बहुत अच्छा काम करती है तो graphitis 200 potency में उन लोगों को दोबून सुभे दोबून शाम को कुछ दिन तक continue देना चाहिए दोस्तों ये 5 medicines homeopathy में बहुत अच्छे तरीके से यूज की जाती है varicose veins को ठीक करने के लिए इसके अलावा भी बहुत सारी medicines आती है जो की patient के constitution से match करके एक homeopathic doctor अपने patient को prescribe करते है तो यदि आपको varicose veins की शिकायत है तो इन पांचों मेंसे जिस medicine से आपके symptom match होते हो केवल उस medicine को लेना है पांचों medicines को नहीं लेना है तो इस तरह आप इन homeopathic दवाओं का उप्योग करके अपनी varicose veins को पूरी तरह से ठीक कर सकते है तो दोस्तों आज के लिए फिलहाल इतना ही आगे के वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी homeopathic दवाओं के बारे में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों, homeopathic दवाओं को खाने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि हम हमेशा खाली पेट इन दवाओं को खाएं जिन दवाओं को दिन में किवल एक बार खाना है उन्हें सुभे खाली पेट खा लेना चाहिए मुह में अच्छे से कुला करके गारगल्स करके मुह को साफ कर लेना चाहिए और उसके बाद हमें homeopathic दवाओं खा लेना चाहिए जिन दवाओं को दिन में दो बार या तीन बार या चार बार खाना होता है उन दवाओं को खाली पेट खाने का मतलब होता है कि हम उन दवाओं को खाने के लगभग आधे घंटे पहले या फिर दो से धाई घंटे बाद ही खाएं और उस इस्थिती में भी हमारे मुह में किसी भी वस्तू का किसी भी चीज का स्वाद नहीं होना चाहिए नहीं हमारे मुह में किसी भी चीज की गंध होना चाहिए जिससे की ये homeopathic दुवाएं हमारे शरीर पर बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकती है तो हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब भी हम homeopathic दुवा खाएं हमेशा खाली पेट खाएं और हमारे मुह में किसी भी चीज़ का स्वाद या किसी भी चीज़ की Smell ना हो अब बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हम कच्चा प्याज खा सकते हैं या अदरक खा सकते हैं या हींग खा सकते हैं या इलाइची खा सकते हैं या नहीं बिलकुल आप इन चीजों का इस्तेमाल कर सकते हैं होमियोपैतिक दवाओं को खाते समय आप इन सभी चीजों को के खाने से या तो आदे गंटे पहले होमियोपैथिक दवा खा लें या फिर इने खाने के दो ढ़ाई गंटे बाद जब कि आपने मुह में अच्छे से कुला कर लिया हो अच्छे से गारगल्स कर लिये हो तब इन होमियोपैथिक दवाओं को खाएं तो आपको हमेशा होमियो दवाओं का अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है यह होमियोपेथिक दवाएं आपको किसी भी ऑनलाइन फार्मेसी पर या आपके घर के नजदी किसी भी होमियोपेथिक मेडिकल स्टोर पर बड़ी ही आसानी से उपलब्द हो जाएंगी यह दवाएं हर उसको कोई दवा बेची जाती है और नहीं कोई दवा भेजी जाती है इसलिए अपने नजदी की होमियोपेथिक मेडिकल स्टोर या ओनलाइन फार्मेसी से ही इन दवाओं को प्राप्त करें